किताब में और मुझे वो बहुत प्यारा लगता है वो लम्हा जो दुनिया की वहयाई हैं उन्हें मुस्रूफ हो जाते हैं जब रात के बारा बचते हैं तो समझते हैं कि अब कोई तहजीली रोक नहीं कोई मुझभी रोक नहीं हर किसम की अदादी है उस वक्त इत्वाक से वो रात मुझे यूस्टन स्टेशन पर आई तो मुझे ख्याल आए जैसे कि हर एमदी करता है को इसमें उन्हेरा खास अलग म काम नहीं था अक्सर एमदी अल्ला के फजल से निया दिन इस तरह ही शुरू करते हैं निया साल के रात के बारा मुझे अबादत करते हैं तो मुझे मौका मिला मैं भी वहां खड़े वोकर स्टेशन पर कावज अख़बार थे वोई बचा कर वहां दो नफर पढ़ने लगा कुछ देर के बाद मुझे यु महफूस हुआ कि कोई शथ आके खड़ा हो गया है और फिर नुमाज अभी खतम नहीं की थी तो मुझे सिस्कियों की वाज आई एक शथ रो रहा था नुमाज से फारग होने के बाद मैंने देखा कि बुड़ा अंग्रेश बच्चों की तरह पिलक पिलक फिर हो रहा था मैंने उससे पूचा मैं घुरा गया मैंने का बना नहीं समझा है मैं पागल हो गया हुँचे इसलिए हो रहा है बचारा मेरी हमदर्दी में मैंने उससे पूचा कि तुमा क्या हो गया है उसने का मुझे कुछ नहीं हुआ मेरी कौम को कुछ हो ग और बार बार कहता था God bless you God bless you God bless you God bless you तो हकीकत यह है कि अगर सारी दुनिया मजाख भी उड़ाए तब भी कोड़ी की परवानी होनी चाहिए के हम दिन और जवान को वो अजवान को वो अजवान मर्द है खुदा के सवा उसके गर्दर किसी के हाथ में नहीं है यही यह थकी की अज़ादी है जो इनसान को नसीब होती है